सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रियलमी और रेडमी की तरफ से। रेडमी का Note 8 जो आपको मिलता है साढ़े बारह हज़ार का, दूसरी तरफ है Realme Narzo 20 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है साढ़े दस हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं साढ़े बारह हज़ार में Note 8 के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक दिया गया है कवर जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल मिल जाती है। इसके बाद मिलता है मोबाइल जो मेरे पास है वाइट कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये ब्लैक कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो Note 8 के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। तो चार्जर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है Note 8 के साथ, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है इस मोबाइल के साथ साढ़े बारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको बहुत अच्छे ही दिए गए हैं, टाइप सी केबल भी है और फास्ट चार्जर भी है अट्ठारह वाट का। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप दो हज़ार कम खर्च करते हैं Realme Narzo 20 पे तो साढ़े दस हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Narzo 20 को, इसमें भी आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। उसी तरीके से अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता, वो आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। मोबाइल का डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं, लेकिन इससे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की डेटा केबल आपको Note 8 के साथ दी गई है और ये भी एक टाइप सी केबल है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल में भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको इस मोबाइल के साथ भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। बाकी चार्जर की जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको Note 8 के साथ ज़्यादा बेटर मिलती है, उसकी बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है इस चार्जर से। फिर भी दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं Narzo 20 के साथ ही, क्योंकि इसकी कीमत भी 2000 कम है और 18 वाट का ही फास्ट चार्जर दिया गया है और टाइप सी केबल भी मिल जाती है। बस एक कवर का ही फ़र्क है और दूसरा थोड़ा सा क्वालिटी का फ़र्क है, लेकिन है भी ये 2000 सस्ता। तो इस चीज़ में रेट के हिसाब से देखा जाए तो Narzo 20 ज़्यादा अच्छा है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो Narzo 20 के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। स्क्रैचेस इसके बैक पैनल पे बहुत कम आते हैं, हार्ड प्लास्टिक के टाइप के डिज़ाइन है। बाकी दोस्तों लुक वाइज भी डिज़ाइन इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। लेकिन दूसरी तरफ रेडमी के Note 8 में आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा प्रीमियम, ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है Note 8 के अंदर। इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी बहुत अच्छी दी गई है और लुक वाइज भी डिज़ाइन आप देख सकते हैं इसका बहुत ज़्यादा शाइनी है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर बहुत अच्छी लगती है।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Narzo 20 में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, तीसरा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका 8 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ Note 8 के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 13 मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे ही दिया गया है Narzo 20 की तरह। और दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Redmi के Note 8 के अंदर ही। कैमरे को लेकर Note 8 ज़्यादा अच्छा है Realme Narzo 20 से। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे Note 8 ज़्यादा पसंद आया क्योंकि इसकी डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Narzo 20 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है साढ़े छः इंच का, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की इसके अंदर आपको डिस्प्ले दी गई है। वहीं दूसरी तरफ Note 8 के अंदर आपको सिक्स पॉइंट थ्री इंचज़ की डिस्प्ले मिलती है। तो डिस्प्ले साइज़ में तो आपको ज़्यादा बड़ा मिल जाता है Narzo 20, लेकिन Narzo 20 के अंदर एक कमी यह है इसके अंदर आपको I P S H D plus की डिस्प्ले दी गई है। Note 8 के अंदर आपको I P S full H D plus display मिल जाती है। ये चीज़ इसमें ज़्यादा अच्छी है। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो Note 8 में आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस दी गई हैं। वहीं दूसरी तरफ Narzo 20 में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों Narzo 20 के अंदर भी और Note 8 में भी दोनों ही मोबाइल्स में आपको यूज़र इंटरफेस नॉर्मल ही दिया गया है। फिर भी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो भी आपको एक जैसा दिया गया है नॉच वाला, और डिस्प्ले के अंदर आपको एजिस बेजल्स जो मिलते हैं वो भी लगभग बराबर ही दिए गए हैं। बाकी दोस्तों बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में, तो Narzo 20 की डिस्प्ले में आपको कलर्स ब्राइटनेस दोनों बहुत अच्छे दिए गए हैं। Note 8 की डिस्प्ले में भी आपको कलर्स ब्राइटनेस दोनों बहुत बढ़िया मिल जाते हैं, लेकिन आप फ़र्क देख सकते हैं Note 8 के कलर्स जो है डिस्प्ले के वो ज़्यादा बेटर है Narzo 20 से। तो दोस्तों डिस्प्ले साइज़ में तो Narzo 20 अच्छा है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डिस्प्ले की क्वालिटी। तो कलर्स और इसी के साथ ब्राइटनेस और फुल एच डी प्लस display, ये चीज़ आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है Note 8 के अंदर ही। डिस्प्ले में ज़्यादा बेटर है Note 8। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स में आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। साइडों से आपको ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन मिल जाता है Note 8 का। साइडों से भी इसकी क्वालिटी ज़्यादा बेटर है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। टाइप सी पोर्ट मिल जाता है दोनों के अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर के बटन्स। दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में बैक पैनल पे ही मिल जाता है, साइड में किसी में भी नहीं दिया गया, तो इस चीज़ में तो दोनों एक जैसे हैं। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो Narzo 20 में प्लेन डिज़ाइन है, लेकिन Note 8 के अंदर आपको ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक और I R blaster दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी की रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज दोनों में एक जैसी मिल जाती है, लेकिन Narzo 20 2000 सस्ता है, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो रैम और स्टोरेज के अंदर Narzo 20 ही ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी कम है और रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको Note 8 के बराबर दी गई है। बाकी दोस्तों Note 8 के अंदर आपको एंड्रॉइड का नाइन पाई वर्जन दिया गया है।
लेकिन Narzo 20 के अंदर आपको एंड्रॉइड का 10 वर्जन मिल जाता है। ये चीज़ इसमें ज़्यादा अच्छी है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो Note 8 के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की, Narzo 20 के अंदर आपको बैटरी मिलती है छः हज़ार एम एच की। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, लेकिन Narzo 20 के अंदर आपको एक दिन से ज़्यादा ही मिलता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है रेडमी के Note 8 से, और इसके साथ भी आपको चार्जर दिया गया है वैसे ही जैसे आपको Note 8 के साथ मिल जाता है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो Note 8 के अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर, Narzo 20 के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपके लिए परफॉर्मेंस ज़्यादा मैटर करती है, तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है Narzo 20 के अंदर ही, और इसकी कीमत भी कम है। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले यही करता है कि आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको अच्छी चाहिए डिस्प्ले, आपके लिए डिस्प्ले ज़्यादा मैटर करती है, तो साइज़ में Narzo 20 अच्छा है, लेकिन साइज़ से ज़्यादा मैटर करती है डिस्प्ले की क्वालिटी, तो आप रेडमी का Note 8 खरीदिएगा। डिस्प्ले की क्वालिटी में ये मोबाइल ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो भी आप रेडमी का Note 8 खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो वो भी आपको क्वालिटी वाइज ज़्यादा अच्छा मिल जाता है Note 8 के अंदर। अच्छे डिज़ाइन के लिए आप Note 8 खरीदिएगा। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो आप Narzo 20 लीजिएगा। कम कीमत में ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, कीमत भी कम है और बैटरी भी ज़्यादा अच्छी दी गई है। और अगर आपको अच्छा चाहिए प्रोसेसर, आप एक हैवी यूज़र हैं तो भी आप Narzo 20 खरीदिएगा, इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी। हैवी यूज़ के अंदर Note 8 में भी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फिर भी Narzo 20 ही ज़्यादा अच्छा है परफॉर्मेंस को लेकर। तो दो खूबियां हैं Narzo 20 के अंदर, एक तो इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी मिल जाती है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर अच्छा दिया गया है। अगर आपको ये दो खूबियाँ चाहिए तो आप Narzo 20 ले लीजिएगा सस्ता। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए ये तीन चीज़ें मैटर करती हैं जो Note 8 में ज़्यादा अच्छी दी गई हैं, एक तो कैमरा, दूसरा डिज़ाइन और तीसरी डिस्प्ले, तो आप रेडमी का Note 8 खरीदिएगा, 2000 महंगा। अब दोस्तों देखा जाए तो ज़्यादा खूबियाँ हैं Note 8 के अंदर ही, बाकी इसकी कीमत भी ज़्यादा है, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। वैसे इन दोनों मोबाइल्स में इन हैंड फील जो है वो ज़्यादा बढ़िया है Note 8 की। ये मोबाइल मुझे ज़्यादा प्रीमियम लगा, क्वालिटी वाइज ये मोबाइल मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा, इस वजह से मुझे ये मोबाइल पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।